तो कृपया कर कौन कौन समाज परंपरागत मत्स्यजीवी है उन समाजों को बताएं। डेढ़ साल में यह यह भी नहीं बता सके कि कौन कौन समाज है जिसको मछली मारने का हक होना चाहिए। तो यह बहुत ही अफसोस है और निश्चित अब कार्रवाई होगी।
नमस्कार, आप देख रहे हैं live cities. मैं हूं आपके साथ शिवम। बिहार विधानसभा में वीआईपी का सुपड़ा साफ करने के बाद बीजेपी लगातार वीआईपी सुप्रीमो मुकेश सहनी पर ताबड़तोड़ हमला कर रही है। आपको बता दें कि आज बिहार बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर Sanjay Jaiswal ने एक बार फिर से मुकेश सहनी पर जोरदार हमला बोला है और उन्होंने साफ तौर पे कहा है कि मुकेश सहनी पहले अपने सहयोगियों को धोखा दे रहे थे, अब वो अपने मल्लाहा समाज के लोगों को धोखा दे रहे हैं। क्या कुछ कह रहे हैं प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर Sanjay Jaiswal, पहले आप वो सुने।
आज मैं मैं आश्चर्यचकित हूँ जब मेरे पास लगभग तीस मत्स्यजीवी सहकारी समिति के मंत्री आए और उन्होंने यह कहा कि मत्स्यजीवी सहकारी समिति का मंत्री पद यह खत्म कर रहे हैं और एक कमेटी बना के उसका मालिक अफसर को बना रहे हैं। यह बहुत ही शर्मनाक बात है। और दूसरा जो सहकारिता विभाग ने उनको लगातार पत्र दिया कि परंपरागत मत्स्यजीवी समाज कौन-कौन है, आप हमें लिख के दीजिए, जिससे कि हम उनके जो परंपरागत मछुआरे हैं उनको ही उनके कमेटी में शामिल कर सकें। आज डेढ़ साल वो मंत्री रहे, फिर भी उन्होंने एक बार भी नहीं लिख के दिया कि कौन-कौन समाज के लोग परंपरागत मछुआरे हैं। यह बहुत ही दुखद बात है। अभी तक मैं सोचता था कि वो उन्होंने अपने जीवन में हर दल को धोखा दिया है, उन्होंने हर दल को धोखा तो दिया ही है, अपने समाज को भी आगे बढ़ने में जिस तरह का उन्होंने धोखा दिया है और मंत्री का पद जिस तरह समाप्त कर दिया, अपने शान से पहले बता रहे हैं उन्होंने कि हमने ऑनलाइन आवेदन शुरू कर दिया, पर कोऑपरेटिव पूछते रह गया कि कोऑपरेटिव सोसाइटी में एक वाक्य है परंपरागत मत्स्यजीवी, तो कृपया कर कौन-कौन समाज परंपरागत मत्स्यजीवी है उन समाजों को बताएं। डेढ़ साल में यह यह भी नहीं बता सके कि कौन-कौन समाज है जिसको मछली मारने का हक होना चाहिए। तो यह बहुत ही अफसोस है और निश्चित अब कार्रवाई होगी।
तो आपने साफ तौर पे सुना बिहार बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर Sanjay Jaiswal ने जहां थोड़ी देर पहले ही मुकेश सहनी पर बड़ा आरोप लगाया था, उसके बाद मुकेश सहनी पर एक बार फिर से उन्होंने बड़ा हमला बोला और साफ तौर पे कह दिया है कि मुकेश सहनी ने पहले अपने सहयोगियों को धोखा दिया है, उसके बाद वो अपने मल्लाहा समाज के लोगों को धोखा दे रहे हैं। आपको बता दें कि बिहार बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर Sanjay Jaiswal से मल्लाहा समाज के कई लोग मिलने पहुंचे थे और उन्होंने मुकेश सहनी पर इल्ज़ाम भी लगाया है, जिसको लेकर डॉक्टर Sanjay Jaiswal ने अपना बयान दिया है। अब देखने वाली बात यह होगी कि जिस तरह से बिहार में मुकेश सहनी की मुश्किलें बढ़ते ही जारी है, तो ऐसे में मुकेश सहनी आगे क्या कुछ करते हैं। बहरहाल अब बने रहे हमारे साथ। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।